नमस्कार जन सरोकार मंच द्वारा शुरू की गई विभिन संक्लाओं की एक कड़ी में साक्षातकार किये जाने का भी एक हमारी योजना है जिस पर लगाता काम किया जा रहा है उसी कड़ी के अंतरगत आज हम आपसे आपके साथ आप मुखातिब होंगे डॉक्टर शानू ब क्योंकि हिंदुस्तान में बहुत गंभीरता से इस बात पर प्रशास्टिक इस्तर पर भी सोचा जाता आगा है राजनेतिक इस्तर पर भी दिखा जा रहा है स्वास्ति मंत्रा ले भी देख रहा है कि इस्त्रियों की जो शारेरिक शंताय हैं उस पर पहले इतना ध्यान नही जाता था और इस तरह यह बहुत सारी ऐसी बीमारियों से गुजर दे थी ऐसे रोग से गुजरती थी जिनका इलाज भी नहीं हो पाता था वो खुल के सामने भी नहीं आपाती थी लेकिन आप घुल घुल जबसे आपने अपना शुरू कि आई मेबीएस के रिया और आप में लगन लगी कि मुझे इस दिशा में ही काम करना है और आपने विशेश योगताइं प्रयाक्त करें तो आपके सामने हैं ड़्टर सानु बंसरी नमस्कार है तो ड़क साब आप से बात शुरू करने से पहले सबसे पहले प्रेशन यह आता है कि यह जो आपने जीवन का शेत् कर रहे हैं और यह से चुन लिए आपने या इसके पीछो कोई जैसे मन में मिशन होता है कि नहीं मुझे इस शेत्र में काम करना है ऐसा कुछ है शुरू से ही जब पढ़ाई कर रहे थे बच्पन से ही तो थोड़ा सही नंबर भी सही आते थे क्लास में तो मेरे जो माता-पि रहता है उनको सबको रहता था कि भई इसको डॉक्टर बनाना ए तो यह प्रेहना मेरे अंधर सुरू से वही से आई कि आई आपको अपने को और फिर दीरे यह लगा कि यदि अपन एक बिंगे लेडी कि अपन अपने से जो related है बिमारी उन जादा अच्छे से इलाज कर सके और महिलाओं से ज़्यादा खुल के बात कर सकते हैं इस बारे में मेरे खाल से दो दर्शक के आसपास हो गए आपको हाँ तो मैं आप से सबसे पहले यह जानना चाहूँगा कि इस तीन लाइन हैं जीवन में एक महिलाओं जीवन के तीन मोड़ है एक वो उसकी जब वो उसकी मैशुर्टी होती है पिर उसकी विवायतियादी होता है फिर एक पिरेड ऐसा आता है जो जहां उसका साइकल मौना को बंद होता है वो स्थित्य आती है और एक व्रद्रावस्था तो हम शुरू से अरबार शुरू करें कि लड़की तेरा चौदा पंदरा साल की होती है उसका साइकल शुरू होता है तो थोड़ा सा यह बता सके हैं आपको अच्छा लगेगा कि अरू किशोर बच्चियों को किन बातों पर जाता थ्यांता है क्या है कि जब एक लड़की 11-12 साल के बाद जैसे ही युवावस्था में आती है 14-14 साल की में तो उसके शरीर में बहुत परिवर्तन होते हैं तो एकदम से उन चेंजों को के लिए एड़ेप्ट होने में टाइम लगता है तो यदि अपन अग्याराईबार साल की एज में ही हो अफ़र उसको धीरे थोड़ा बॉत सम्झाते रहें आज कल तो किताबों में भी सभाता है तो वो एकदम से जब उसको पीरियर्ट शुरू होते हैं तो उसको एकदम से घबराती नहीं है तो धीरे-धीरे वो अड़कर हो जाती है तो आपके 13-14 साल के जब आप हो जाओगे तो आपके क्या-क्या परिवर्तन हो सकते हैं आपके शरीर में तो वो उसको धीरे-दीरे ऐसे आजकल बहुत सारे जो ये एंजियोज होते हैं ये सब भी ऐसे प्रोग्राम चलाते हैं जिससे कि उनको अवेर किया जाता है बच्चियों क शहरों में जो लड़कियां रहती हैं उनको तो वो तो सिक्षा भी पूरी ले पाती है तो उनको पूरी जानकारी पहले से ही रहती है लेकिन गाओं में ये एंजियोज के दोरा प्रोग्राम चलाये जाते हैं तो उनको उस चीज से अवेर कराना जादा जरूरी होता है ताक उन चीजों को उसी आधार पे लेगी ताकि अगर स्वच्छ रखेगी उस टाइम पे कैसे अपन को क्या प्रियोग में लेना है तो यह सब चीजों उसको पहले से बताएंगे तो वो जब शुरू होंगे तो वो उसी आदत में रहेंगे उसको अब क्या है कि बच्चियां होती है वो पिता से तो यह सब चीजे बाते नहीं कर सकती लेकिन माता है उनको शुरू से इस बारे में समझा सकती है थोड़ा सा जब 11-12 साल की एज के बाद से उसको दीरे दीरे तो वो उन चीजों के लिए पहले से तयार रहेगी उसके बाद क्य क्या एक चीजें को गिए यूज करने हैं सब आप तैयार हो यूज करने हैं, कब आप तयार हो कि आपको प्रिपार्ण करो करकी को फीर हर किसे पढ़े क्या क्या आपको स्थालने कारेह लो ओट है आपको कैसे कैसे सी रागुलर डॉके को संवा भीकर खादा में के detox के Кी आपको कैसे यह सब टेबलेट लेना जरूरी होता है ताकि बलड की कम ही नहीं नहींयों now they have to protect solar सअनोग्राफी करूर अब ज़रूरी होता है तो सोनोग्राफ्य लेना जरूरी हो जाती है तो बच्चे में यदि कोई खराबी हो तो वो पहले ही पता चल जाती है, तो अपन पहले यदि नहीं मलब बच्चे में ज़्यादा खराबी है, तो अपन डॉक्टर की सला से पहले ही उसका इलाज करा सकते हैं, यह चीजे रहते हैं, फिर यह रहता है कि आपका प्रेग्नेंसी का टाइम चल रहा है, उस टाइम पर यहां चीजे लेनी हैं कितने फल्फरुट्स लेने हैं давaiyan लेनी है तर आफ रख या जाएगा तो। करानी है? यह सबसे जजादा इंपोरेंट है कि देलेवरі क्या होता है? भैट हो जाती हैं गर बांवास्तावल सब जाती है? जननी सुरक्षा योजना उनसे उनको पैसा भी मिलता है ताकि यह सब इसलिए कि ताकि ज्यादा से ज्यादा इंस्टिउशन में डिलेवरी ताकि बच्चे को और मां दोनों सुरक्षित रहें फिर उसके बाद क्या था है कि मेनु पोज होती है कि स्टेज जब उसमें बंद हो जाते हैं तो इसमें कोई फाइब्रोइड है यूट्रस में या कुछ और भी मिमारियां अपन को पता चलती है तो उनका इलाज कराना जरूरी होता है नहीं तो बाद में क्या आगे चलके कोई कैंसर करूप भी ले सकते हैं तो इसलिए अवेर करना उनको जरूरी है कि वही 45-50 साल की एस तक पीरडबंद हो जाने चाहिए मैनुपोज की स्टेज आ जानी चाहिए नहीं आती है तो यह दिक्कत की बात है तो अपने को उसके दिखने की बात है कराना चाहिए इलाज तो ताकि उसका टाइम पर इलाज हो सके क्योंकि आगे जाके कमजोरी हो दिक्कत हो तो वह आली चीज भी मेरे जानकारे में असा भी आया मैडम की अधिकास ओरते हैं फाइब्रोइड को रसोली भी कहते हैं तो उसको लाइटली लेना जरूरी लाइटली नहीं लेना चाहिए क्योंकि उसका उसकी वज़े से क्या है कि कई बार महावारी ज्यादा आती है लेडिंग ज्यादा होगी हमोगलोबिन कम होगा एनीमिया होगा दिक्कत आएगी उसकी वज़े से पीरेड़ ज्यादा टाइम तक रहेंगे जल्दी जल्दी आएंगे तो इलाज कराना जरूरी है उसको लाइटली लेना नहीं चाहिए क्योंकि वह बढ़ भी सकती है मानसिक रूप से भी कुछ तैयारी होने चाहिए या मानसिक स्टेटास को भी थोड़ा सा अपने आपको मिंटें डखना चाहिए है जो होर्मोनल चेंजेज होते ही हैं क्योंकि जो होर्मोन दीरे-दीरे यूटरस से कम रिलीज होंगे यूटरस और ओवरी से तो मूर चेंज अच्छ वाली चीज भी ले सकते हो और बाकी आपको थोड़ा मेंटली तो प्रिपेर रहना ही पड़ता है उस चीज के लिए मतलब उसका ही रहता है कि आप अपने आपको बीजी रखो अपने आपको जिससे की इन चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं रहे किसी भी तरीके से बीजी रखा जा सकता है अपने आपको क्योंकि एक स्टेज ऐसी आती है की लेडी को इधर होर्मोनल चेंजिस भी होते हैं और उदर घर से थोड़ा क्योंकि वह तो देखो अब हैज के आदार पे वो तो हो गई उसको तो अपन टाल भी नहीं सकते पाकी इलाज अगर ज्या कुछ दिक्कत में आती है उट्रस प्रोलैप्स वगएर की स्थिती रहती है कई वार उसमें क्या होता है कि लिगामेंट्स वगएर कमजोर हो जाते हैं ठीक उनकी जो टाइटने से वो डीली हो जाती है जीरे तो बहुत सारी लेडी जे आती है विल्कुल जो ओल डेज में हो सबसे ओल डेज में यह सबसे ज्यादा दिक्कत वाली चीज रहती है कई बार की लिगामेंट्स वी को गए तो यूट्रस नीचे आजाता है उसके लिए नेडी क्या जहां लखना है उसके लिए तो ध्यान तो यह रखना है कि एक तो अपन को ज्यादा एक्जर्शन वाली च करना पड़ता है क्योंकि उसको क्या है कि वह भार रहेगा तो यूट्रस भी कई बार इंफेक्टेड हो जाता है उसके बाहर रहती है वह तो उसके उपर अलसर बन जाते है तो एक्स्ट्रा और यूट्रस बाहर है उसके उपर अलसर भी बन गए तो और ज्यादा कंडिशन खराब हो जाती है तो उसको फिर निकलवाना ही पड़ता है इस्ट्रक्ट में करानी पड़ती है फिर उसके बाद सही रहता है फिर दिक्कत यूरिन में और इन में भी नहीं आती है और तो कुछ आप कहना चाहें और तो कुछ ऐसा नहीं बस यह है कि लड़की मतलब एक जो मह कर देएगी उसकी डिक्कत तो होती है लेडिस के लाइप मुझती है नहीं हर उसमें चेंज जाते है एक पुरुष को इतना निसायन करना पड़ता जितना की महिला के जीवन में चेंज जाते तो उनको अपने अपन खुद मानसिक रूप से मजबूत रहेंगे तो लाइफ अपने आने वाले आपके जो उसमें आते हैं इलाज के लिए पेशेंस आते हैं उनके लिए आप कुछ कहना चाहें अपने होस्पिटिल के वज़े से जो संस्ताब चला रहे हैं मैं तो यह कोँगी कि देखो हम सेवा करने के लिए हैं इसलिए यह फिल्ड चुना है आप आये आराम से कोई दिक्कत नहीं है दिखाएं हर मतलब जितना हम हम से हो सकेगा उतना तो हम इलाज करेंगे बाकि अगर कोई ज्यादा दिक्कत रहती है तब तो देखो रैफर करना ज्यादा सही है वाकि आर्थी रूप से जो संपन नहीं है उनके लिए ऐसा कुछ नहीं है आप आओ अराम से जितना हम से हो सकेगा उतना हम अपनी तरफ से कम करने की कोशिश करेंगे उस ग्राउंड पर भी आप सोस्ते हैं बहुत सारी अच्छी जानकारी है जो आम युव सिद्ध होगा काफी लोग देखेंगे इसको और आपसे निजाद चाहते हैं आज थिर कभी मौका लेंगे थिर बात करेंगे आपन लोग बन्यों